Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो लोग इतने सालों से वेट करते कि कब तक Railway द्वारा नोटिफिकेशन जारी होगा ALP के लिए, JE पोस्ट के लिए। सो फाइनली ALP का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अभी अभी कुछ देर पहले ही ऑफिशियल वेबसाइट में आ चुका है, जम्मू का वेबसाइट में, ठीक है। और ये जो नोटिफिकेशन मैं आपको अपने Telegram चैनल में भी दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। Telegram चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये Official Notification, ठीक है। माना जाए ये एक तरह का बहुत ही खुश न्यूज़ है, मतलब बहुत खुशी की बात है कि बहुत ही अच्छा अपडेट आया है Railway बोर्ड द्वारा, क्योंकि अभी आप सबको पता ही है कि अभी इस साल वोट होने वाला है, तो धीरे धीरे और भी गवर्नमेंट जॉब्स का नोटिफिकेशन आते रहेंगे, है कि नहीं। खुशी की बात यह है कि ALP का नोटिफिकेशन आ चुका है, बट दुख की बात यह भी है कि इस बार जो वैकेंसी बहुत ही कम है, इतने कम है कि क्या ही बताओ। पिछले साल जो 2018 के बारे में बात की जाए, जो ALP और टेक्नीशियन पोस्ट जो जारी किया था उस टाइम 60,000 पोस्ट वैकेंसीज थे, ठीक है। बट इस बार 2024 में हुआ है कि इस बार जो वैकेंसी बहुत ही कम है, मतलब मान के चलिए कंपटीशन इतना हाई हो गया ना, इतना कम वैकेंसी में इतने सारे स्टूडेंट्स का कैसे हो सकता है। जो जो मिडिल क्लास स्टूडेंट्स हैं, मेरे जैसे जितने मिडिल क्लास के स्टूडेंट्स हैं जो लोग इतने सालों से तैयारी कर रहे हैं इसके लिए, ALP के लिए, JE के लिए, अगर आप लोग इतने कम वैकेंसी में आप लोग अगर ये नोटिफिकेशन डालोगे तो ये कैसे चलेगा। मैंने भी चेक किया है, बहुत ऐसे वीडियोस का कमेंट सेक्शन में मैंने देखा है कि इसके रिगार्डिंग अभी हड़ताल हड़ताल कर रहे हैं, ट्विटर कैंपेन कर रहे हैं कि वैकेंसी को बढ़ाया जाए, वैकेंसी को बढ़ाया जाए। ये बात सही है, वैकेंसी को बढ़ानी चाहिए, क्योंकि इतने कम वैकेंसी में कैसे हो सकता है, आप ही बता आप ही बताइए। इंडियन गवर्नमेंट से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप लोग फिर से ही नोटिफिकेशन को रिवाइज करके नोटिफ वैकेंसी को बढ़ाया जाए, ठीक है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, इंडियन गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, मोदी सरकार से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ इसके वैकेंसी जो है बढ़ाया जाए, क्योंकि इतने कम वैकेंसी में कोई मतलब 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 जितने भी स्टूडेंट्स जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो लोग हार ही मान जाएंगे लास्ट में, अगर इतने कम वैकेंसी में अगर आप लोग ऐसे करेंगे तो कैसे चलेगा, है कि नहीं। तो अब बात बाकी इन लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि कब तक अगर इनके रिगार्डिंग अगर कुछ अपग्रेड मतलब अपडेट आए वैकेंसी बढ़ाने को लेकर तो बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है ना। तो अभी फ़िलहाल जो अभी करंट वैकेंसी को लेकर ये जो नोटिफिकेशन आया मैं आपको डिटेल बता देता हूँ कि कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, है ना। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, एज क्राइटेरिया क्या क्या है, कैसे एग्जाम होगा, सिलेबस क्या क्या होगा, सारा चीज़ मैं आपको इसमें बता देता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जो कि Official Notification है ALP के लिए, ठीक है। बहुत ही कम पोस्ट है, मुझे दुख हो रहा है ये जान के कि इतने कम पोस्ट में कैसे हो सकता है। ओपनिंग डेट जो है आपका 20 तारीख से इसका चालू होने वाला है, कल से चालू होने वाला है। और इसका रिगार्डिंग एक वीडियो मैं ज़रूर लाऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। इसको लेकर घबराने वाली कोई बात नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबा लीजिए, ठीक है। आप कहीं से भी कहीं से आप वीडियो देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के साथ, ठीक है। और क्लोज डेट जो है आपका 19 फरवरी इसका लास्ट डेट है, ठीक है। और डेट्स ऑफ मॉडिफिकेशन विंडो, मान लीजिए अगर आपको करेक्शंस वगैरह करना है तो आपको 20 से लेकर 29 तक आपको मौका मिलेगा, 20 फरवरी से लेकर 29 तक, ठीक है। पोस्ट के बारे में बात करें, यहाँ पे देखिए 5696 पोस्ट है। एज के बारे में बात की जाए 18 से लेकर 30 साल तक जितने भी स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका Official Notification है, ठीक है। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होगा, ठीक है। और मैं आपको नोटिफिकेशन में आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या चाहिए दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप नीचे जाओगे, है ना, आप लोग ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ये नोटिफिकेशन आपको Telegram में मिल जाएगा, ओके। और यहाँ पे आपको देखिए सबसे मेन चीज़ मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में बात की जाए, फिजिकली फिट होनी चाहिए इन ऑल एस्पेक्ट, जैसे कि आपका डिस्टेंट विजन सिक्स बाई सिक्स होने चाहिए, six by six without glass होना चाहिए with fogging test must not accept plus two D, ठीक है। नियर विजन ज़ीरो पॉइंट सिक्स होनी चाहिए एस एन और zero point six without glass and must pass test for colour vision, binocular vision, field of vision, night vision, mesopic vision, ये सब होनी चाहिए, क्योंकि असिस्टेंट लोको पायलट का यही काम रहता है जो सिग्नल सिग्नल्स वगैरह देखने के लिए, रेलवे ट्रैक देखने को लेकर, तो इस सब के लिए आपको आपका जो आँख है वो प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ होना ज़रूरी है, ठीक है। चलिए मैं आपको अब बताता हूँ, S T S C candidate कम से कम रिलैक्सेशन दिया गया पाँच साल का, O B C non creamy layer वालों के लिए तीन साल का, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ डिटेल्स वगैरह दिया हुआ है, ओके। आप लोग ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। Upper age limit of for U R मतलब जनरल एंड ई डब्ल्यू एस वालों के लिए दो सात नाइनटीन नाइन्टी फोर से जो लोग हैं वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। O B C N C L वालों के लिए नाइनटीन नाइन्टी वन और एस टी एस सी वालों के लिए नाइनटीन एटी नाइन, ठीक है। और lower age limit of date of birth जो हो गया आपका नॉट आफ्टर ऑल कैंडिडेट्स के लिए एक सात दो हज़ार छः होनी चाहिए, ठीक है। <coughs> uh, यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ीस के बारे में बात की जाए, यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ीस बोला गया for all candidate except categories mention below serial one and two. Out of this fee 500 and amount of 400 shall be refunded duly deducting bank charges on appearing in first stage of CBT। मतलब अभी आप लोग जब फॉर्म फिलअप करोगे तो उस टाइम आपसे 500 रुपीज़ लिया जाएगा फॉर जनरल वालों के लिए, आपसे 500 रुपीज़ लिया जाएगा जनरल और जनरल वालों के लिए, ठीक है। जब आपका फॉर्म फिलअप हो जाने के बाद अगर आप एग्ज़ाम देते हो, एग्ज़ाम देने के बाद आपका जो पैसा वो आपका रिफंड हो जाएगा, ठीक है। उसमें से चार सौ रुपये आपका जो रिफंड हो जाएगा, ठीक है। और जो एस सी एस टी वाले student, female, transgender, E W S जो लोग बिलोंग करते हैं उनका टू फिफ्टी रुपीज़ लगेगा, ठीक है। और जब अगर आप फर्स्ट मतलब सी बी टी वन एग्ज़ाम दे देते हो तो आपका पूरा पैसा रिटर्न हो जाएगा टू फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। ये तभी होगा जब आपका C B T one exam complete हो जाता है, तो ठीक है, ये आपका क्लियर हो गया। और यहाँ पे ऑनलाइन ऑनलाइन वाला ऑप्शन दिया रहेगा पेमेंट करने का, ठीक है। तो ये आपका क्लियर हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी लिखा हुआ रिफंड ऑफ एग्जामिनेशन फ़ी, यहाँ पे सारे डिटेल्स वगैरह सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। आप ये नोटिफिकेशन का डाउनलोड कर लोगे, यहाँ पे सब कुछ मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे यहाँ पे एग्ज़ाम्स को लेके बताया गया है recruitment प्रोसेस, जैसे आपका सी बी टी वन होगा, सी बी टी टू होगा, सी बी ए टी होगा, एप्टीट्यूड टेस्ट, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, लास्ट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। सी बी टी वन में यहाँ पे एग्ज़ाम होगा पहले only screening screening exam for short listing eligible candidates for C B T two. पहले सी बी टी वन होगा, अगर आपका C B T one clear हो जाए तो तभी आपका C B T two exam conduct करवाया जाएगा, मतलब अगर आपका क्लियर हो जाता है तो ठीक है। तो जिनका क्लियर होगा, जिनका शॉर्ट लिस्टिंग हो, उन्हीं को सिर्फ सी बी टी टू पे मौका मिलेगा, ठीक है। और यही सब चीज़ यहाँ पे। और pattern and syllabus for C B T one के लिए यहाँ पे सारा चीज़ सिलेबस वगैरह दिया हुआ है, कितना साठ मिनट का एग्ज़ाम है, फिर आपका number of question seventy five mark, seventy question, seventy five question रहेंगे, नेगेटिव मार्किंग भी है, सारा चीज़ यहाँ पे दिया हुआ, कितना परसेंटेज लाना होगा सब कुछ, मिनिमम परसेंटेज कितना लाना होगा सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। और सी बी टी वन जो आपका बेसिक रहेगा, मैथमेटिक्स, मेंटल एबिलिटी, ये सब रहेगा, ठीक है, जनरल साइंस, जनरल अवेयरनेस रहेगा, ठीक है। और अगर आपका C B T one clear हो जाता है तो आपका सी बी टी टू होगा यहाँ पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर सारा चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे सिलेबस वगैरह सब कुछ दिया हुआ है, बस आपको ये पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना होगा, यहाँ सारा चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। और सी बी टी टू में यहाँ पर क्वालिफिकेशन ऑफ कैंडिडेट ये सब सारा चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। और फिर उसके बाद सी बी ए टी होगा, फिर उसके बाद डी वी होगा, ठीक है। उसके बाद आपका ये होगा, क्या बोलते हैं आपका, क्या बोलते हैं, मेडिकल वेरिफिकेशन हो, ठीक है, ये सब आपका होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ क्वालिफिकेशंस वगैरह मैं आपको बारे में बता देता हूँ यहाँ पे, एक मिनट। देखिए आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बारे में बात की जाए तो कि मैट्रिकुलेशन या तो S S L C plus I T I from recognised institution of N C V T S C V T. जो लोग मैट्रिक मैट्रिक करने के बाद, जो लोग टेंथ के बाद जो लोग I T I कर I T I pass out हो चुके हैं तो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन यहाँ पे लिखा हुआ है, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं, fitter, electrician, instrument, mechanic, millwright, सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। या तो मैट्रिकुलेशन या तो एस एस एल सी मतलब ट्वेल्थ प्लस के बाद जिन्होंने अगर अप्रेंटिस किया है इन ट्रेड्स में तो वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या तो जिन्होंने मैट्रिकुलेशन या ट्वेल्थ ट्वेल्थ के बाद अगर तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ हो, जो कि जहाँ से मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग हो, इसमें भी एप्लीकेबल है। या तो जिन्होंने मैट्रिकुलेशन के बाद डिप्लोमा करने के बाद अगर बीटेक किया हो लैटरल एंट्री से, तो वो लोग इसमें एप्लीकेबल है। यहाँ पे लिखा हुआ degree in the engineering disciplines as above will be also be acceptable in lieu of diploma in engineering, मतलब जिन्होंने डिप्लोमा करने के बाद बीटेक किया है वो लोग इसमें एप्लीकेबल है, ठीक है। जो लोग ट्वेल्थ के बाद बीटेक किया है ये उनके लिए नहीं है, ठीक है। ये आपको क्लियर बता देता हूँ, एकदम क्लियरली बता देता हूँ। जिन्होंने टेंथ ट्वेल्थ किया है, ट्वेल्थ के बाद सीधा सीधी सिर्फ और सिर्फ बीटेक किया है तो वो लोग इसमें एप्लीकेबल नहीं है। जिन्होंने टेंथ या तो ट्वेल्थ के बाद अगर आपने कहीं अप्रेंटिसशिप किया है तो वो लोग एलिजिबल है। टेन या ट्वेल्थ के बाद अगर आपने कहीं आईटीआई किया है तो वो भी एलिजिबल है। टेंथ या ट्वेल्थ के बाद अगर आपने डिप्लोमा किया है तो वो लोग इसमें एलिजिबल है। और अगर आपने ट्वेल्थ के बाद भी अगर आपने डिप्लोमा किया है तीन साल वाला कोर्स में तो इसमें भी आप एलिजिबल हो, ठीक है। ये आपका क्लियर हो चुका है। यहाँ पे यहाँ पे जोन वाइज यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है। जनरल वालों के लिए कितना S C, S T, O B C, E W S कितना सीट्स यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे सारा चीज़ क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका। तो जाइए नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिए। और मैं उम्मीद करता हूँ भारत सरकार से कि कोई पॉजिटिव अपडेट आए रिगार्डिंग वैकेंसी भराने को लेकर, क्योंकि इतने कम वैकेंसी में हो ही नहीं सकता। मैं आ, मेरा क्या आ, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो लोग मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं, बहुत सालों से आशा लेकर बैठे हैं कि भाई रेलवे द्वारा अगर कोई भी अच्छा पोस्ट आए तो उसमें अप्लाई करूंगा और मेरा हो जाए। और मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसीज़ में पोस्ट आए, बट अगर इतने ही कम इतना ही कम वैकेंसी में अगर ये लोग अगर ये डालते हैं, नोटिफिकेशन डालते हैं, तो ये कैसे कैसे चलेगा, है कि नहीं। तो बस यही उम्मीद करता हूँ कि क्या पता कुछ नया अपडेट आए, और अगर कुछ भी नया अपडेट आता है तो मैं ज़रूर अपडेट कर दूँगा अपने चैनल के माध्यम से, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पर अगले कंटेंट के साथ। Thank you.